अब मजदूरी तो करनी पड़ेगी ना दो दो बच्चे हैं उनकी फीस भी देनी है पढ़ने के लिए दो बेटियां है शादी के लिए एक बेटा है एक भी गोली भी नहीं देने के लिए अमरे पैसा नहीं है पैसट सो रुपे सेलरी मेरे को पेंचन दे रही है अब पैसट स हर्याना सरकार का क्लास वन गस्टिड अफसर रिचाय की रेडी पे चाय बेच रहा है अब यहां मजदूरी कर रहे हैं कम से कम 6700 रवे जाड़ी तो मिलेगी हम कौन सा यहां पे रजबाड़े से पैदा हुए है पढ़ाही लिखाई करके मेनत करके अफसर बने थे लेकिन सर मजएपी की सरकार जो है यह सिरफ उचि पतियों के खाते भरने के लिए के लिए कटर साथ मेने बड़ी क्रिए करी यह जरह के दे क्टे कशोडों क्या राज्य है उसको इतनी चिंता है हर्याना राज्य की उसको चिंता है कि 2030 तक दिवालिया हो जाएगा और अभी बोल रहे हैं पुछले तीन महीने में हर्याना ने पचतर सो करोड रुपेया जी एस्टी का इकठा किया है एक तरफ से तो दिखाते हैं कि हम अरपा बहुत सारा पैसा है और दूसरी तब दिखाते हैं कि हम दिवालिया होने जा रहे हैं ये दो-दो स्टेटमेंट क्या है MP को, MLA को चार-चार बार की पेंशन और हमने अपनी सारी जिन्दगी जेदी 58 साल तक साकार को एक पेंशन देने में भी उसका दिवालिया होने पे आ जाएगी ये बीजेपी के नए कंसेप्ट आ गए हैं सिरफ बेवकूप बना रही है देश की जनता को और दुबारा अब लोगों सचेत हो जाओ वोट की चोट दे दो इनको जब तक वोट की चोट नहीं दो गए तो ये सुधरेंगे नहीं कॉंग्रेस तो इससे लाग दर्जे अच्छे है कम से कम मुलाजमों के उपर उन्होंने अपना हतोड़ा तो नहीं चलाया अपनी तजोरियां भर लो और देश के नागरिकों को कर दो कमजोर हमने जहां से ज अगर मैं बिमार हो गया तो इन्होंने आयूश में भी नहीं आएंगे हम तो पीले काड़ भी नहीं बनेंगे हमारे तो हम कहां जाएं